नमस्ते, Ashish Singh from T V nine. मेरा क्वेश्चन जनरल पुरी से है कि मेन इशू जो हम देख रहे हैं, जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वहां पर, वो उनमें से अधिकतर लोगों का ये कहना है जो यूथ प्रोटेस्ट कर रहा है कि जो तीन चार साल पहले रिक्रूटमेंट को लेकर प्रोसीजर्स हुए थे, फिर उसके बाद में उन्हें लर्च में छोड़ दिया गया है, उन्हें कुछ रिप्लाई नहीं मिल रहा है, रिस्पांस नहीं मिल रहा है। उसको लेकर अगर आप आ, कुछ क्लैरिटी दे सके कि क्या वो दरवाजे परमानेंटली अब बंद ही हो गए हैं जो दो हज़ार अठारह उन्नीस में रिक्रूटमेंट प्रोसीजर की गई थी। और दूसरा प्रश्न नहीं है लेकिन एक, एक सब सेक्शन है, उसी में अगर आप इंक्लूड कर सकें, आ, जो अग्निवीर पूरे अगर हम हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी वाइज देखेंगे तो चार या पाँच साल सॉरी पंद्रह से बीस साल लगेंगे आपको पूरी स्ट्रेंथ करने के लिए। क्या इस दौरान जो बीस परसेंट तीस परसेंट अग्निवीर आप इंडक्ट करते जाएंगे धीरे धीरे, बाकी रूटीन जो नॉर्मल रिक्रूटमेंट प्रोसीजर है क्या वो चलती रहेगी?
आशीष, ये जो दो साल की डिले करी गई है ना, इक्कीस साल से तेईस साल की, ये उन्हीं के लिए करी गई है जो जिन्होंने प्रतिक्रिया शुरू करी थी और प्रतिक्रिया खत्म नहीं करी। मैं आपको बताना चाहूंगा, प्रतिक्रिया के जैसे एजी साहब ने बताया, तीन स्टेजेस हैं। ओके, सबसे जरूरी स्टेज है एंट्रेंस एग्जाम, उन्होंने नहीं दिया। ओके, सो एंट्रेंस एग्जाम उन्होंने दिया नहीं है, तो अगर एंट्रेंस एग्जाम नहीं दिया है उनको, उनकी वजह से ये मौका दिया जा रहा है कि दो साल और, because वो पिछले दो साल में एजड हो गए हैं, तो वो हमारे साथ Agniveer Scheme के साथ जुड़ सकते हैं। बस यही प्रावधान कर रहे हैं हम कि वो Agniveer Scheme के साथ तीनों तीनों सर्विसेज के साथ सेम चीज है कि वो हमारे साथ जुड़े, हाउएवर Agniveer Scheme के साथ, एंड उन्होंने जो हमारे साथ काम करा है, उन्होंने जो पहले करा था। देखिए, आप में से अगर मैं पूछूं ना कोविड के शिकार कितने हुए हैं, तो मैं पूछना नहीं चाहता, बट आपके कई सारे हाथ उठेंगे। उस कोविड की वजह से क्या आपकी you know शरीर में नुकसान पहुंचा, हमें नहीं पता। हमने सवा साल से तो किसी को देखा भी नहीं है मेडिकली। सो you know ये सब चिंताएं हमारे पास हैं। आफ्टर ऑल हमको आगे लेके किनको जाना है, फिट पीपल को, डिसिप्लिन पीपल को। डिसिप्लिन तो हम करवा लेंगे, बट फिट तो अपनी अंदर की शक्ति है। तो ये हमारे साथ बच्चे आएंगे, इन्हीं की वजह से हमने ये दो साल का प्रावधान करा है, बट वो अग्निवीर के तौर पे ही आएंगे। उनसे वॉलंटियर सिस्टम हम मतलब उनसे पूछा जाएगा कि वो आना चाहेंगे या नहीं। इन एनी केस एजी ने आपको बताया कि वेबसाइट सॉरी ओपन करी जा रही है एंड उसके ऊपर वो अप्लाई करेंगे। Thank you.
Routine recruitment वाला सर,
You follow?
Routine recruitment वाला जो पूछा था मैंने कि क्या रूटीन रिक्रूटमेंट भी चलता रहेगा, क्योंकि अग्निवीर तो आप कुछ कुछ परसेंटेज ही एब्जॉर्ब कर पाएंगे ना।
No, only through Agniveer, Ashish. No, no, no change.
Yep.
There'll be no change.
Thank you, Ashish. Come.
Sir, Rajiv Ranjan, N D T V India. मेरा सवाल है कि कई सारे युवा ऐसे हैं जिन्होंने फर्स्ट कई सारे एग्जाम पास कर लिए थे।
Neeraj.
This side sir, नहीं, मेरे सवाल सुन लीजिए सर। उन्होंने फर्स्ट फेज पास कर लिया था, किन्हीं का मेडिकल हो गया था, कोई कॉल लेटर का वेट कर रहे थे किन्होंने, तो उनका क्या होगा सर? और इस तरह के नंबर कितने हैं जो युवाओं का, उनका क्या होगा? वो सारे जो एग्जाम उन्होंने पास किए हैं, चाहे मेडिकल पास किया है, कोई दौड़ पास किया है, वो सारे वो सब खत्म हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। और क्या जो आप कह रहे हैं कि हिंसा की जो बात कर रहे हैं, उनको प्लेस देना पड़ेगा, क्या युवा इसे एक कह सकते हैं कि धमकी के तौर पर लें या अनुशासित कैसे लें इसको कि आप?
इसका जवाब मैं दूंगा। शायद हमारी रिक्रूटमेंट प्रोसेस सबसे आगे बढ़ी हुई थी जब इस इसको रोका गया। तो अब सारी रिक्रूटमेंट सिर्फ अग्निवीर के थ्रू ही होगी। एज की सीमा बढ़ा दी गई है इक्कीस से तेईस। जो एलिजिबल हैं वो एक बार फिर इस सिस्टम में, इस प्रोसेस में जो मैंने अभी पहले बताया, उसमें अप्लाई करेंगे। दो साल एक एक लंबी अवधि होती है, मेडिकल कंडीशन उनकी वगैरह, तो इनका एक बार फिर से स्क्रीनिंग होगा, फुल प्रोसेस, एंड उसके बाद ही एयरफोर्स में चयन किया जाएगा।
Okay, Neeraj.
Sir Neeraj Rajput this side, A B P news से हूँ। जनरल पुरी या एयर मार्शल झा दे सकते हैं सवाल, जवाब दे सकते हैं। पहले तो ये कि आपका कहना है कि करगिल रिव्यू कमेटी और उन सब की रिपोर्ट्स आई थी कि और इतना लंबे समय से काम चल रहा था, लेकिन जब ये प्लान बनाया गया, मॉडल तैयार किया गया, लेकिन उसके दो तीन दिन के भीतर ही उसमें अमेंडमेंट कर दिया गया कि तेईस साल वालों के लिए भी उसमें रेज एज रिलैक्सेशन दिया गया। तो क्या ये क्या बहुत जल्दबाजी में मॉडल तैयार किया गया? और दूसरा ये कि जब तेईस साल की उम्र आपने कर दी है, क्योंकि जैसे पहले वाला सवाल था कि एयरफोर्स की जो दो हज़ार उन्नीस की जो रिक्रूटमेंट थी वो प्रोसेस पूरा हो चुका था, सिर्फ रिजल्ट आना बाकी था, तो क्या उसको फाइनल निकाल नहीं सकते हैं जब हम एज रिलैक्सेशन दे रहे हैं? तो
ये सिमिलर है। फिलहाल मैं बस इतना ही बता दूं कि अब सारी रिक्रूटमेंट अग्निवीर के तहत ही होगी। जो एलिजिबल हैं वो इस प्रोसेस को में फिर से अप्लाई करेंगे। दूसरी बात जहां तक रही कि कितनी डिस्कशन हुई थी, ट्वीकिंग सिर्फ एक हुई है और वो भी है one time exception of two year extension. Otherwise जो चौदह तारीख को अनाउंस हुआ था वो आज भी वैलिड है और वो रहेगा।
Okay. तो ये भी बता दूं कि this was a very engaged process and it has been repeatedly mentioned that at all levels it was an extremely engaged process and this was the optimum solution, a, a, a mix of gradual induction. For example, in the Indian Air Force, the first year is only two percent. By the end of fourth year is only ten percent. तो अगर ये है तो आप समझ सकते हैं कि हमें भी फुर्सत दिया जा रहा है कि इसको इंडक्ट करें, माइनर ट्वीकिंग करें अपनी ट्रेनिंग में, इनकी यूटिलाइजेशन में, इन जो इंडस्ट्री से या बाकी जगह से बातचीत करनी है, यूजीसी से बात करना है, एनआईओएस से करना है कि कैसे इनको सशक्त किया जाए जो हमने प्रॉमिस किया है। इसके लिए समय दीजिए।
ओके, लास्ट क्वेश्चन पीछे।
सर मेरा नहीं हुआ।
हाँ, patience.
Sir Prashant General
Sir, this side.
Prashant हूं मैं News twenty four से। सर आप News twenty four से प्रशांत देव श्रीवास्तव बोल रहा हूँ।
थोड़ा जोर से बोलिए, थोड़ा जोर से बोलिए।
मेरा सवाल ये सर, आपने कहा पच्चीस परसेंट का ख्याल आप रखेंगे रख लेंगे इस स्कीम में और पचहत्तर परसेंट का बाहर के लोग, देश के लोग ख्याल रखेंगे। तो जो पचहत्तर फीसदी लोग बाहर आएंगे तो उनका ख्याल जो भी रखा जाएगा, प्रायोरिटी दी जाएगी, कहीं ब्लैक एंड वाइट में होगा ये, या फिर अगर कहीं उनको दिक्कत होती तो क्या सेना, एयरफोर्स उनका ध्यान रखेगी? मतलब उनको कोई दिक्कत होती तो वो कहाँ जाएंगे अगर वो नौकरी करना चाहते हैं? प्रायोरिटी मिलेगी, रिजर्वेशन मिलेगा, कुछ ब्लैक एंड वाइट में भी होगा पचहत्तर परसेंट लोगों के लिए?
हाँ देखिए प्रशांत, आपका क्वेश्चन सबसे जरूरी क्वेश्चन है और वो भी हम भी हमेशा यही सोचते रहे हैं, चार साल बाद क्या। ना देखिए, फौज के अंदर unlike any other service in the country, जैसे माँ अपने बच्चे के साथ अम्बिलिकल कॉर्ड जुड़ जाता है ना, वो परमानेंट जुड़ा रहता है। तो हमारा जो साथ है वो वूम टू टूम है, है ना। हमारे साथ एक बार जो जुड़ गया वो जुड़ गया। ओके, ये पहली चीज। दूसरा, आपने खुद ही बोला कि ये मध्य प्रदेश के हैं तो मध्य प्रदेश वापस जाएंगे, ये ये देश की शक्ति है तो देश की शक्ति को उनका ध्यान रखना पड़ेगा। तीसरी चीज जो आपने बोली कि इसके लिखाई के अंदर कुछ होगा, देखिए आपके सामने ये पर्दा पूरा खिल के निकल रहा है। पंद्रह तारीख को किसी ने सिर्फ इंटेंट दिया, दो दिन बाद उसने एक्शन दिया। ये सब लिखाई पढ़ाई को कन्वर्ट करने में थोड़ा समय दीजिए। जैसे मैंने आपको बोला था, अगर आज मैं आपको अग्निवीर भर्ती करता हूं तो आप अपने प्रदेश में साढ़े चार साल बाद वापस जाएंगे, तो समय दीजिए, ये हो जाएगा, थोड़ा भरोसा रखिए।
सर मेरा सवाल है, एक सवाल है सर मेरा।
We'll be able to take, we'll take one more.
Sir
That's all.
Neeraj,
We, most of the questions have been already answered. We'll take one more.
नहीं, मेरा सवाल आंसर नहीं हुआ।
सर कुछ पार्शियली छूटे हैं sir
We'll take one more.
हाँ सर, पूरी सर नीरज हूँ नेटवर्क एटीन से।
आप कर लीजिए.
मेरा सवाल है कि जिस तरह से आपने पुरानी भर्ती प्रक्रिया को बिल्कुल हटा दिया और अग्निवीर इंट्रोड्यूस किया है, ऐसा संभव था कि वैकल्पिक तौर पे आप दोनों को रखते और जो भी सेना में आप तीनों सेनाओं में भर्ती होना चाहते थे वो आते वैकल्पिक तौर पे, वो बेहतर होता। जिस तरह जिस तरह से करोड़ों का नुकसान हुआ और आप बार बार इस बात को दोहरा रहे हैं कि प्री प्लान था, तो अगर प्री प्लान था तो आप लोग एंटिसिपेट क्यों नहीं कर पाए थे कि इस तरह का विरोध हो सकता है?
हाँ, नहीं करो।
So you, you, आप ले लीजिए.
सो उसमें एक छोटा सा अगर जोड़ लेंगे तो।
आप ले लीजिए.
सी, पहली चीज, ये एंटिसिपेट हम क्यों करेंगे? हमारे पास डिसिप्लिन लोग आ रहे हैं, देशभक्त आ रहे हैं, हमारे साथ काम करने के लिए आ रहे हैं। देखिए, खुदा ने और नेचर ने हमें वो मौका दिया कोविड का। ओके, अगर ये मौका नहीं आता तो हम तो उन्नीस सौ चौरासी लग, लगे हुए थे। आपको आर्टिकल मैंने दिखा दिया जो आप में से एक ने लिखा है। हम उन्नीस सौ चौरासी से लगे हैं कि किस दिन कम करें, किस दिन कम करें। ये शायद ऊपर वाले ने सुना या नेचर ने सुना, इसके अंदर मैं आपको नहीं बता सकता, बट उसने यही मौका दिया। इससे सुनहरा मौका नहीं था। दर्द सबसे कम इसी मौके में थी and it was God sent. And किसी वजह से हमने इसको टाइम कराया एंड एंड you know इस टाइम करने के लिए एनर्जी लगी है एंड सबकी एनर्जी लगी है, चाहे हमारे भूतपूर्व सैनिक हो और या प्रेजेंट सैनिक हो। Thank you.
Main सवाल नहीं हुआ कि दोनों दो पुरानी भर्ती प्रक्रिया जो थी और अग्निवीर को साथ में नहीं चला सकते थे।
Thank you.
मेन सवाल का जवाब नहीं हुआ।
Neeraj ji, हो गया. Uh, Neeraj ji, we have another engagement. Thank you very much. Thank you very much for your questions and patience. There is tea laid out in the room on your left. Please join us for tea. Thank you, sir.